Jai Hind Doston, आप सबका आज की एडिटोरियल की चर्चा में बहुत ज़्यादा स्वागत है। और दोस्तों आज है 7th November और दोस्तों आज दो आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे। दोनों ही आर्टिकल्स Polity & Governance से ही ओरिएंटेड रहेंगे। हिंदू में ज़्यादा रेलेवेंट आर्टिकल्स मुझे आज नहीं लगे थे, लेकिन एक आर्टिकल हिंदू में से जो रेलेवेंट मुझे लगा वो है जो हिंदू एक्सप्लेन्स में आया था। Uniform Civil Code के बारे में यहाँ पे बात करते हैं। The debate about the UCC is back again, तो we'll talk about it. And a very latest development, अभी दोपहर को टीवी पे भी इसके बारे कवरेज हो रही थी। EWS Quota की हम बात करें तो आज ही सुप्रीम कोर्ट का एक बेंच है, यानी कि 5 जज बेंच था, तो 3-2, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने, 5 जज बेंच ने ये बात फेवर में कही है कि जो EWS Quota है वो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रीन को वायलेट नहीं करता। Now as you know कि EWS को लेके हमने बहुत डिटेल में चर्चा लास्ट वीक 1 नवंबर को भी करा था और आर्टिकल हिंदू में आया था, रिजर्वेशन कॉन्स्टिट्यूशनल है कि नहीं है। तो इसके बारे में हम देखते हैं यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के क्या व्यूज़ हैं, 5 जजेस के क्या व्यूज़ यहाँ पे हमारे सामने आते हैं, वो हम डिस्कस करेंगे। And question of the day जो रहेगा वो that will be towards the end of the video. Now but before I move ahead I must let you know two courses जो कि हमारे यहाँ पे हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं Sleepy Classes के द्वारा। एक तो दोस्तों है हमारा upsc का 2023 का Mains Test Seri और एक हमारा general studies for upsc 2023। सो अगर मैं general studies for upsc 23 48 days mains answer writing program की बात करूं तो इस कोर्स को आयुष सर रन कर रहे हैं और आयुष सर की वीडियोस आप देखते हैं, वो यहाँ पे Polity भी पढ़ाते हैं, Polity & Governance, साथ के साथ वो 12 बजे आपके सामने मंडे टू थर्सडे वीडियो लेके आते हैं जहाँ पे रोज़ एक क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस किया जाता है। तो अगर आप हमारे पेड कोर्स का भी पार्ट बनना चाहते हैं, 48 डेज Mains Answer Writing, आप एक्सपर्टीज पाना चाहते हैं अपनी आंसर राइटिंग एबिलिटीज़ में, आपको ये पता लगाना है कि क्या सही स्ट्रैटेजी है, क्या सही टेक्निक है, कि आंसर्स कैसे लिखते हैं, because देखो मेंस तो लिखना ही है ना, प्रीलिम्स की चलो हम टेस्ट सीरीज लेते हैं, प्रीलिम्स को प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन अब प्री क्लियर करने के बाद 3 महीने में तो मेंस नहीं होने वाला तैयार। अभी अगर आप 2023 का अपना एग्जाम देते हैं तो अभी सही समय है कि आप मेंस की भी प्रैक्टिस करते रहें। प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज तो आप लेंगे लेंगे, करेंगे ही practice, I am sure you know February onwards आप फुल फ्लेजेडली प्रीलिम्स की तैयारी करेंगे, लेकिन अभी, अभी भी 2-3 महीने हैं टिल फेब्रुअरी जब आप Mains Answer Writing प्रैक्टिस कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात क्या है, ऐसे तो मेंस की टेस्ट सीरीज और आंसर राइटिंग प्रोग्राम्स तो बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स, अ, प्रमोट करते हैं, रन करते हैं। हमारे यहाँ पे ये की बात है कि यहाँ पे आपको वीडियो सॉल्यूशंस बताए जाएंगे, केवल आपको PDF मेल नहीं करा जाएगा कि ये आपका आंसर है, आपने ऐसे आंसर करना है या ये you know ये 250 वर्ड्स का आंसर है, ऐसे नहीं, आपके साथ डिटेल वीडियो सोल्यूशन शेयर किया जाएगा on a day to day basis. और ये कोर्स वैलिड रहेगा अगले साल के मेंस तक, अगले साल के मेंस यानी कि by the end of September 2023। तो आप इसके बारे में जानकारी लेने के लिए हमारे टोल फ्री नंबर पे कॉल कर सकते हैं और यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। Now quota for poor among forward castes upheld. अब क्या यहाँ पे बात हो रही है, हम कंटेक्स्ट की बात करें तो जैसे EWS Quota की बात करें, 2020 में याचिका डाली गई थी सुप्रीम कोर्ट में, ये कहा गया था कि जो EWS Quota है, जो 10% रिजर्वेशन वाला रूल है, एक तो ये वायलेट करता है बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रीन को।
और दूसरी बात जो एक बहुत वेल एस्टैब्लिश बात जो इंदिरा साहनी केस में, इंदिरा साहनी केस 1992 में जो एक जजमेंट आई थी कि भी आपने आरक्षण देना है, रिजर्वेशन देना है socially and educationally backward classes को, तो आप रिजर्वेशन दीजिए, सरकार का हक बनता है अफर्मेटिव एक्शन का, रिजर्वेशन देने का, आरक्षण देने का, लेकिन 50% से ज्यादा वो एक्सीड नहीं कर सकता, राइट। तो यानी कि अगर 100 बच्चे एग्जाम दे रहे हैं तो 100 में से 50 बच्चे वो हो सकते हैं जो socially and educationally backward classes के हों। अब वो चाहे वो शेड्यूल कास्ट हों, चाहे वो ओबीसीज हों, चाहे वो शेड्यूल ट्राइब्स हों, that is different, right. And बाकी जो 50 बच्चे होंगे यानी कि वो जनरल कैटेगरी के होंगे, यानी कि लेमैन टर्म में हम समझे। अब यहाँ पे क्या बात आई है, अब यहाँ पे भारत सरकार ने दो हज़ार अट्ठ-, 2019 की बात है, जब भारत सरकार ने बोला कि हम 10% एक्स्ट्रा कोटा, 10% एक्स्ट्रा कोटा देना चाहते हैं उन लोगों को जो कि ऑलरेडी शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब्स या ओबीसी का कोटा अवेल नहीं कर रहे हैं। वो बच्चे यानी कि वो जनरल कैटेगरी में हो सकते हैं, लेकिन बेस्ड ऑन इनकम क्राइटेरिया, यानी कि सरकार का ये था कि अगर उनकी जो फैमिली इनकम है यदि वो 8 लाख से कम है, यानी कि 8 लाख तक जो फैमिलीज कमा रही हैं, अगर उनके बच्चे जो हैं अगर वो रिजर्वेशन लेना चाहते हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, एग्जाम्स में, गवर्नमेंट जॉब्स में, तो वो ले सकते हैं। अब याचिका 2020 में डालेगी सरकार की इस पॉलिसी के अगेंस्ट, ये जो 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था, और ये बात कहेगी कि भाई ये जो कोटा है, EWS Quota है, ये डिप्राइव करता है शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स और ओबीसी कैटेगरी के लोगों को कि वो ये कोटा अवेल नहीं कर सकते हैं। अब ये बात भी हमने डिस्कस करी है जब हमने लास्ट वीक आर्टिकल डिस्कस किया था इसके चलते कि दो तरह की रिजर्वेशन होती है, एक तो वर्टिकल रिजर्वेशन और एक हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन। अब अगर आप शेड्यूल कास्ट के हैं तो आप डबल कोटा नहीं ले सकते हैं। अगर आप ऑलरेडी शेड्यूल कास्ट का कोटा अवेल कर रहे हैं या ओबीसी का कोटा अवेल कर रहे हैं तो फिर आप वो वाला कोटा, EWS का कोटा अवेल नहीं कर सकते हैं। लेकिन लोगों ने कहा जब पिटिशन डालेगी कि ये तो फिर उनके राइट्स को वायलेट कर रहा है, इक्वालिटी को प्रमोट नहीं कर रहा, ये तो इनइक्वालिटी और बढ़ा रहा है। अब इसको लेके आज सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया है कि दैट देखो रिजर्वेशन देना, अफर्मेटिव एक्शन तो सरकार का काम है, सरकार का कर्तव्य है। ये जो कानून निकाला गया है, ये जो अमेंडमेंट करी गई है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि ये वायलेटिव नहीं है बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन को, ठीक है। Now what was the amendment about? Now government has every right to form policies, to form laws which is in, which is focused to give affirmative action, which is focused to give reservation to people, to students, uh, जो कि socially and educationally backward classes के हैं। लेकिन इसके चलते अब सरकार के पास वो राइट है, सरकार इसमें कोई गलत बात नहीं है, लेकिन अमेंडमेंट के चलते और सरकार को कोई रोक भी नहीं सकता। There is nothing in the constitution, there is nothing in the constitution which can stop the state. आप एक लेजिस्लेटिव प्रोसेस, आप एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए आप एक रिजर्वेशन नहीं पास कर सकते हैं, रिजर्वेशन का एक नया कोटा नहीं बना सकते हैं। लेकिन अगर आप पार्लियामेंट्री प्रोसीजर की बात करें, लेजिस्लेटिव प्रोसीजर की बात करें, उसके जरिए डेफिनेटली आप कोई लॉ बना सकते हैं जो कि अफर्मेटिव एक्शन को प्रमोट कर रहा है। तो 103rd अमेंडमेंट ने इंसर्ट करे आर्टिकल 15 क्लॉज 6 एंड 16 क्लॉज 6 संविधान में, जिसके चलते 10% रिजर्वेशन मिली है कौन से लोगों को, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस लोगों को। लेकिन वो कौन से लोग होंगे जो कि non OBC, non SC ST sections of population होंगे।
एस सी, एस टीज और ओबीसीज को इस कैटेगरी में रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। यानी कि सिंपल वर्ड्स की बात करें, amendment had changed the constitution and introduced a quota for the poor among the so called forward, forward caste, यानी कि जनरल कैटेगरी के जो बच्चे हैं, जो जनरल कैटेगरी में लोग हैं, जिनकी फैमिलीज की इनकम 8 लाख से कम है। नाउ ये कोटा कहाँ अवेलेबल है? तो ये कोटा अवेलेबल है अगर आपने हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में एडमिशन लेना हो, ठीक है, या अगर रिक्रू-, अगर हम रिक्रूटमेंट की बात करें सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब्स में, यूपीएससी में भी ये कोटा है। और ये अमेंडमेंट के चलते राज्य सरकारों को भी अनुमति थी कि अगर आप चाहें तो आप अपने जैसे स्टेट के एग्जाम्स होते हैं तो वहां पे भी आप इकोनॉमिक वीकर सेक्शन कोटा अपने यहाँ पे अपने राज्यों में भी यूज कर सकते हैं, इंट्रोड्यूस कर सकते हैं based on economic criteria, again economic backwardness. अब बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन की बात करें तो हमको पता है अच्छी तरह से basic structure doctrine that is very well established. Supreme court ने इंट्रोड्यूस करा था the doctrine of basic structure. कब करा था? केशवानंद भारती केस की हम बात करें 1973 में, कि भाई कुछ बातें हैं जो बहुत जरूरी हैं, हमारे संविधान जो है, जिस बुनियाद पे हमारा संविधान खड़ा हुआ है, आप उन चीज़ों को, उन बुनियादी बातों को आप नहीं छेड़ सकते, उनको वायलेट नहीं कर सकते हैं। तो अफर्मेटिव एक्शन देना तो बिल्कुल सही बात है कि भाई एक बेसिक स्ट्रक्चर की बात बनती है, क्वालिटी प्रमोट करना वो भी बेसिक स्ट्रक्चर की बात बनती है, ठीक है। अब ये पिटिशन में ये बात करेगी कि चैलेंज क्या था, आर्ग्यूमेंट क्या था कि हंड्रेड थर्ड अमेंडमेंट जो है ना, ये basic structure of the constitution को, यानी कि संविधान की बुनियाद को, संविधान के ढांचे को ही वायलेट करता है। Now primary argument, primary argument ये था कि भाई जो स्पेशल प्रोटेक्शंस सरकार चाहे तो स्पेशल प्रोटेक्शंस दे सकती है, ठीक है, स्पेशल सेफगार्ड्स दे सकती है जिन लोगों को वो देना चाहे, ठीक है। अब प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस नहीं है। लास्ट सेंसस हमारा 2011 में हुआ था। अभी हम ये बार बार बात करते हैं कि आप दो रिजर्वेशन अफर्मेटिव एक्शन दो, लेकिन पता तो चले कौन सी ऐसी कास्ट्स है, कौन से ऐसे लोग हैं जिनको एक्चुअल में अफर्मेटिव एक्शन की जरूरत है। नाउ अब प्राइमरी आर्ग्यूमेंट ये था कि भाई जो स्पेशल प्रोटेक्शंस गारंटी करी गई हैं सोशली डिसएडवांटेज ग्रुप्स को, वो एक पार्ट ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर है। और जब हम सोशली डिसएडवांटेज ग्रुप्स की बात करते हैं तो हम कभी इकोनॉमिक क्राइटेरिया की बात नहीं करते हैं। ये आर्ग्यूमेंट आया जब पिटिशन सामने रखी गई, तो यहाँ पे इकोनॉमिक क्राइटेरिया क्यों लेके आना, यहाँ पे सिर्फ अब जो क्राइटेरिया जो हमारे संविधान के जो निर्माता हैं, जो फाउंडर्स हैं, उन्होंने क्या बात कही थी, उन्होंने कहा था कि सोशली एंड एजुकेशनली बैकवर्ड, तो इकोनॉमिक क्राइटेरिया तो आता नहीं है और ये अमेंडमेंट वायलेट करता है स्ट्रक्चर को। अब यहाँ पे व्यूज ऑफ द जजेस की बात करें तो जो दिनेश महेश्वरी हैं, तो 5 जजेस में से एक हैं जस्टिस दिनेश महेश्वरी, उन्होंने रूल करा कि जो रिजर्वेशन है based only on economic criteria, ये वायलेट नहीं करता basic structure of the constitution को। और अगर कुछ सर्टेन क्लासेस को एक्सक्लूड करा गया है, शेड्यूल कास्ट को, ओबीसीज को, एसटीज को, इस नई अमेंडमेंट के जो नए क्लॉजेस ऐड करे गए हैं, तो ये बेसिक स्ट्रक्चर को, संविधान के बेसिक ढांचे को, संविधान की बेसिक बुनियाद को वायलेट नहीं करता। अब अगर हम जस्टिस बेला त्रिवेदी जी की बात करें, उन्होंने ये बोला कि देखो अगर आप इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को एक as a separate class treat करते हैं तो एक रीजनेबल क्लासिफिकेशन होगा, बिकॉज उनके पास जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है, चाहे वो जनरल कैटेगरी में से हैं, चाहे वो उनको डिस्क्रिमिनेशन नहीं फे-, फे-, फेस करना पड़ा था इतने हज़ारों सालों के लिए। लेकिन अगर आज उनके पास इतनी इनकम नहीं है, अगर आज उनके पास, उनकी फैमिलीज के पास इतने रिसोर्सेज नहीं है कि वो भी अपने बच्चे को आईएएस बना सकें या डॉक्टर बना सकें, ठीक है, तो डेफिनेटली अब जिस, जिसके पास, अब देखिए अब एफर्मेटिव एक्शन क्या है, बैसाखी है, सपोर्ट है, तो जिनके पास ऑलरेडी बैसाखी है, सपोर्ट है, तो उनको तो जरूरत नहीं है कोटे की, तो जिनके पास नहीं है, तो अगर सरकार ये कोटा लेके आ भी रही है तो उसमें कोई गलत बात नहीं है। रादर इनइक्वालिटी और इंक्रीज हो जाएगी कि अगर जिन लोगों को जरूरत है अफर्मेटिव एक्शन की उनको ना मिले और जिन लोगों को ऑलरेडी मिल रहा है उनको मिलता रहे, तो एक इनइक्वालिटी और यहाँ पे इंक्रीज हो जाती है। और ये बात सक्सेसिवली, अब मैं यहाँ पे अब जजेस के व्यूज बता रहा हूँ, अपने व्यूज यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ, हम यहाँ पे ओपिनियंस डिस्कस करते हैं जो कॉलमनिस्ट यहाँ पे जो बातें लिखते हैं, यहाँ पे हम जजेस के व्यूज की बात कर रहे हैं। जस्टिस त्रिवेदी ने यह भी कहा कि अब 75 इयर्स हो चुके हैं हमको आज़ाद हुए को, तो क्या अब समय उचित नहीं है कि हम अपना सिस्टम ऑफ रिजर्वेशन को थोड़ा रिविजिट करें, ठीक है। ऐसे कौन सी इमर्जिंग सिचुएशंस हैं, ऐसी भी कोई नई सिचुएशंस हो सकती हैं, इमर्जिंग कंडीशंस हो सकती हैं जिसके चलते इनइक्वालिटी बहुत इंक्रीज हो रही है, ठीक है। एफर्मेटिव एक्शन को और कैसे ज़्यादा अच्छे तरीके से सुधारा जा सकता है, ठीक है, क्योंकि in the larger interest of the society. Now अगर हम बात करें जस्टिस एस बी परदीवाला की, उन्होंने भी ये बात यू नो कॉन्कर करी with justice Maheshwari and justice Trivedi. उन्होंने बोला कि रिजर्वेशन अपने आप में एक एंड नहीं है, ये तो एक जरिया है, मीन्स है, and it should not be allowed to become a vested interest. तो भाई इसमें कोई वेस्टेड लॉबी तो यहाँ रिजर्वेशन मिल रहा है कुछ लोगों को जिनके पास कोई कोटा नहीं है, जिनको सहायता की जरूरत है, सरकार दे रही है, तो जिनको ऑलरेडी मिल रहा है कोटा, तो वो लोग यहाँ पे इस बात का इतना इशू क्यों बना रहे हैं, ठीक है, क्या उनका कोई वेस्टेड इंटरेस्ट यहाँ पे इन्वॉल्व है? ये बात यहाँ पे जस्टिस एस बी परदीवाला ने सामने रखी है। अब अगर दो जजेस की बात करें जिन्होंने अग्री नहीं करा तीन जजेस के व्यूज के साथ, एक तो हमारे chief justice of India U U Lalit ji हैं, उन्होंने अग्री नहीं करा जो बातें तीन जजेस ने करी हैं। और अगर हम जस्टिस भट्ट की बात करें, उन्होंने बोला देखो कि जहां पे रिजर्वेशन की बात आती है, आरक्षण की बात आती है बेस्ड ऑन इकोनॉमिक क्राइटेरिया, तो ये तो चलो अच्छी बात है कि सरकार नए तरह के इमर्जिंग सिनेरियोज यहाँ पे पता लग रहे हैं कि भी कौन से ऐसे और न्यू कंडीशंस हैं जहां पे सरकार को जरूरत है अफर्मेटिव एक्शन देने की। तो जहां तक इकोनॉमिक क्राइटेरिया की बात आती है तो उसमें कोई गलत बात नहीं है, ये वायलेटिव ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन वाली बात नहीं है, violative of the basic structure वाली बात नहीं है। वायलेटिव क्या है कि आप इस कोटे में एस सी, एस टी और ओबीसी को क्यों नहीं इंक्लूड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो डिसेंटिंग जजेस थी उन्होंने, और इवन अगर हम चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की बात करें, उन्होंने भी इसी सेंटिमेंट के साथ अग्री, अग्री करा, जस्टिस भट्ट के सेंटिमेंट के साथ। फिर बात आती है जो इंदिरा साहनी केस की हम बात करें, 1992 में जो इंदिरा साहनी केस की जजमेंट थी कि आपने रिजर्वेशन देना दीजिए लेकिन 50% सीलिंग आप क्रॉस नहीं कर सकते हैं। अब ये जो मेजॉरिटी जजमेंट है, अब यानी कि 3-2, यानी कि जो जजमेंट आया वो in favour of EWS quota आया है, इससे हम क्या बात इन्फर कर सकते हैं? तो अब जस्टिस महे-, अब अगर जस्टिस महेश्वरी से पूछा जाए कि भी क्या ये जो आपने वर्डिक्ट दिया इसके चलते तो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन जो क्राइटेरिया है यानी कि 60% रिजर्वेशन हो जाएगा, तो क्या ये 50% सीलिंग लिमिट को वायलेट नहीं करता? तो जस्टिस महेश्वरी का कहना है कि नहीं, ये वायलेट नहीं कर रहा basic structure on account of 50%, बिकॉज जो लिमिट है वो फ्लेक्सिबल है, लिमिट तो फ्लेक्सिबल है। यहाँ पे जस्टिस महेश्वरी एक नया डायमेंशन ऐड कर रही है, तो उससे हो सकता है आने वाले समय में पेंडोरा बॉक्स भी खुले। बिकॉज एक आपको और बात बताना चाहता हूँ, जैसे हम जाट्स की बात करें, मराठास की बात करें, महाराष्ट्र में, हरियाणा में, पंजाब में काफ़ी बार ये बात चली है कि उनको भी रिजर्वेशन देनी चाहिए, जाट्स को रिजर्वेशन मिलनी चाहिए पंजाब में, हरियाणा में, मराठास को रिजर्वेशन मिलनी चाहिए महाराष्ट्र में। तो लेकिन हमेशा फिर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बात ये आ जाती थी कि भाई वो तो फिफ्टी परसेंट लिमिट को एक्सीड कर जाएगा अगर आप उनको रिजर्वेशन देते हैं, एक सेपरेट कैटेगरी में रिजर्वेशन देते हैं। अब now this will open the Pandora box, because अगर हम इस बात को समझें, अगर ईडब्ल्यूएस वैलिड है दैट मींस, दैट मींस कि फिफ्टी परसेंट सीलिंग लिमिट जो है वो ब्रीच हो चुकी है, ठीक है। Now this might open the Pandora box, this might give a lot of, this might give opportunity to lot of political parties, खास करके अगर हम स्टेट गवर्नमेंट्स की बात करें कि वो अपने डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के लोगों को यहाँ पे रिजर्वेशन देना शुरू कर दें under the garb of capturing votes, vote bank politics शुरू हो सकती है इससे। ना अगर हम बात करें डेफिनेशन ऑफ ईडब्ल्यूएस, तो देखिए अब अगर सिंपल सी बात यहाँ पे करें तो पहली बात तो जो दो हज़ार उन्नीस में, जनवरी दो हज़ार उन्नीस की नोटिफिकेशन में इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन लोगों की जब बात आती है, इसमें यह कहा गया था कोई भी व्यक्ति जो कि पहली बात तो ऑलरेडी <clears throat> बेनिफिट अवेल नहीं कर रहा रिजर्वेशन के of schedule caste, schedule tribes and OBC, और जिसकी जो फैमिली की ग्रॉस एनुअल इनकम है वो आठ लाख या आठ लाख से कम है, तो वो इंटाइटल्ड होगा इस कोटा के बेनिफिट के लिए, ठीक है। चलिए उसके बाद तो अक्टूबर टू अब अगस्त दो हज़ार बीस में पिटिशन डाली गई थी, याचिका डाली गई थी कि ईडब्ल्यूएस वायलेटिव है बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन के। तो अब अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में सुप्रीम कोर्ट ने जब ये पिटिशन सुन रहे थे तो सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को बोला कि भाई आपने ये जो तय करा है आठ लाख का जो थ्रेशोल्ड, ये आपने किस नतीजे से आके, how have you concluded that this should be the criteria, why not seven lakhs और वाई नॉट टेन लैक्स और वाई नॉट फाइव लैक्स। सरकार ने बोला कि चलो हमने कमेटी बिठाई है और कमेटी बताई कि कमेटी तहकीकात करेगी कि कितनी थ्रेशोल्ड लिमिट होनी चाहिए। जनवरी दो हज़ार बाईस में सरकार ने बोला कि हमने जो कमेटी बिठाई थी, जो हमने जो थ्री मेंबर पैनल बिठाया था, उन्होंने फिर से हमको यही सजेशन दिया है कि नहीं, जो थ्रेशोल्ड है वो आठ लाख, यानी कि आपकी जो एनुअल फैमिली इनकम है वो आठ लाख तक की होगी फॉर डिटर्मिनिंग ईडब्ल्यूएस और नॉट। लेकिन यहां पे सरकार ने एक और बात कही है कि चाहे आपकी इनकम जितनी मर्जी हो, चाहे आप पांच लाख कमा रहे हैं, लेकिन आपके पास पांच एकड़ या पांच एकड़ से ज्यादा की भी जमीन है तो आप इस कोटे का बेनिफिट नहीं ले सकते हैं। तो अगर मान लीजिए मेरे पास छह एकड़ की जमीन है या सात एकड़ की जमीन है, लेकिन मैं साल भर के दो लाख कमा रहा हूं, तो उसके, उसके चलते भी मैं इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन का कोटा नहीं अवेल कर सकता हूं। चलिए, आपने अगर इसके बारे, इस टॉपिक के बारे और जानकारी लेनी है तो प्लीज मैं आपको सजेस्ट करूंगा जो फर्स्ट नवंबर को हमने editorial discussion एनालिसिस का वीडियो बनाया था, वहां पे हमने आर्टिकल डिस्कस किया था रिजर्वेशन अनकॉन्स्टिट्यूशनल और नॉट। आप जाके वहां पे वीडियो देख सकते हैं यदि आपने नहीं देखा हुआ तो।
नाउ लास्ट आर्टिकल आज का Uniform Civil Code की यहाँ पे बात करेंगे। नाउ देखिए, अब अभी इलेक्शंस का सीजन है, इलेक्शंस तो वैसे भी इंडिया में चलते रहते हैं, हर तीन महीने बाद इलेक्शंस होते हैं। अब गुजरात में इलेक्शंस हैं, इलेक्शंस के टाइम में काफ़ी देखिए पोलराइजेशन भी होता है। और अगर हम बात करें 2019 में, 2019 में जब मोदी जी आए थे तो एक एजेंडा उनका ये भी था कि चलो हम Uniform Civil Code लेके आना चाहते हैं। अब ये जो डिबेट है Uniform Civil Code की 75 ईयर से चलते आ रही है, ऐसी बात नहीं है कि अभी ये डिबेट शुरू हुई है। इस बात को लेके, इस बात को लेके जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन, जो हमारे फाउंडिंग फादर्स हैं ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, वो भी इस बात को लेके काफ़ी यू नो अपने डिफरेंट डिफरेंट ओपिनियंस रखते थे। अब गुजरात के होम मिनिस्टर जो हैं हर्ष सांघवी, उन्होंने ये बोला है कि भाई अगर, अगर हम आते हैं, हमारी सरकार बनती है, तो भाई हम एक कमेटी बिठाएंगे, ठीक है, by a retired high court जज, ताकि हम सारे के सारे aspects about as far as the implementing the Uniform Civil Code जो है उसको हम स्टडी कर सकें, ठीक है ना। अब कोई बुरी बात नहीं है, क्या अच्छी बात है कि बुरी बात है? अब देखिए इस बात को हम इसका हम एनालिसिस करते हैं, हमारे अपने व्यूज हो सकते हैं, हमारे अपने ओपिनियंस हो सकते हैं। पहली बात तो हम ये समझें, <clears throat> आर्टिकल 44, आर्टिकल 44 यानी कि directive principles of state policy की बात करें। <clears throat> अब ये जो डीपीएसपीज हैं, अब ये क्या होते हैं? गाइडिंग प्रिंसिपल्स हैं, है ना, गाइडलाइंस हैं, ये इन्फोर्सेबल नहीं होते in the, in the court of the law, these are not enforceable. ये बात आपको पता हो, प्रीलिम्स में आपको पूछा जा सकता है। अब आर्टिकल 44 जो कि हमारे पार्ट 4 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में है, वो ये कहता है कि भी देखो स्टेट की कोशिश होगी, shall endeavour to secure the citizens a uniform civil code throughout the length and the breadth of the country. कोशिश होगी, शैल एंडेवर, यत्न करेंगे, ये नहीं कि करना ही पड़ेगा, यत्न करेंगे, कोशिश करेंगे। लेकिन कोई ड्राफ्ट डॉक्यूमेंट या कोई मॉडल डॉक्यूमेंट ना तो हमारे फाउंडिंग फादर्स ने बनाया था, ना आज के टाइम पे कोई है जो कि ये बता सके कि हमारा जो संविधान है वो किस तरीके से चाहता है कि इसको इंप्लीमेंट किया जा सके। ये आप, मुझे याद है कुछ साल पहले की बात है, मैं यूट्यूब पे एक वीडियो देख रहा था अटल बिहारी वाजपेयी जी का, जहां पे उन्होंने बोला था कि जितने भी धर्म के लोग हैं, जो भी धर्म के जो प्रीचर्स हैं, ठीक है, चाहे वो पंडित हो, चाहे वो ग्रंथ हो, चाहे वो मौलवीज की बात करें, ग्रंथियों की बात करें, वो सारे अगर मिलजुल के ये सोच सकते हैं कि क्यों ना हम एक Uniform Civil Code बना सकें, अगर वो अपने समाज में अपने लोगों को ये बात प्रीच कर सकते हैं कि आओ हम एक ऐसी दिशा के टुवर्ड्स मूव करें जहां पे हमारे पास एक Uniform Civil Code है, तो अब, अब वन नेशन वन लॉ, अब क्या ये बात वैलिड है? अब हमारे पास कोई ऐसा मॉडल डॉक्यूमेंट नहीं है, कोई ड्राफ्ट डॉक्यूमेंट नहीं है जो कि ये हमको बता सके कि इसको कैसे इंप्लीमेंट करना है, ठीक है। अब इसके चलते अगर Uniform Civil Code होता है तो चाहे वो मैरिज हो, डिवोर्स हो, लॉज, अब देखिए, अब, अब जैसे हम ट्रिपल तलाक की बात करें, अब आप तीन बार तलाक कहेंगे तो आपका तलाक हो जाएगा, लेकिन ऐसा प्रिंसिपल हिंदू धर्म में नहीं है, सिख धर्म में नहीं है। तो बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड मैटर्स हैं as far as marriage is concern, divorce is concern, adoption is concern, inheritance is concern. और यहाँ पे अपना रिलीजन, अपना रिलीजियस बायस आ जाता है। हर एक धर्म के अपनी नीति, हर एक धर्म के अपने अपने यू नो डिफरेंट प्रिंसिपल्स होते हैं कि आपने शादी कैसे करनी है, डिवोर्स कैसे करना है, बच्चा कैसे अडॉप्ट करना है। तो अगर Uniform Civil Code आता है तो एक यहां पे होमोजेनिटी होगी। होमोजेनिटी होना कोई बुरी बात नहीं है, बट हम ये बात को क्यों नजरअंदाज कर रहे हैं कि इंडिया में हेट्रोजेनिटी बहुत ज्यादा है, सेलिब्रेटिंग डाइवर्सिटी।
अब यहां पे बात आती है Uniform Civil Code, fundamental rights versus DPSP. अब पार्ट 4 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन आउटलाइन करता है, मैं फिर से दोहराऊंगा, जो डीपीएसपीज हैं ये जस्टिसेबल नहीं है in the court of the law, enforceable नहीं है in the court of the law, ये महज गाइडिंग प्रिंसिपल्स हैं, फंडामेंटल हैं, बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है, फंडामेंटल है हमारे गवर्नेंस के लिए, देश की गवर्नेंस के लिए। अब अगर हम बात करें the clause on the UCC, now this also generated a substantial debate back then. अगर हम अपने 1947, 1947 से लेकर 1950 के पीरियड की बात करें कि जो यूसीसी है क्या इसको फंडामेंटल राइट मानना चाहिए या डायरेक्टिव प्रिंसिपल मानना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए अब डिबेट हुआ, मेजॉरिटी जो फेवर था या मेजॉरिटी जो ओपिनियन आया यहाँ पे 5-4, यानी कि यहाँ पे इसको लेके जो डिबेट हुआ था, तो 5 लोगों ने बोला कि नहीं, कि जो हमारा Uniform Civil Code है इसको within the scope of fundamental rights नहीं रखना चाहिए, this should be within the scope of directive principles of state policy. अब लोगों के अपने ओपिनियंस हैं, we have to respect everybody's opinion. वहां पे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की हम बात करें तो मेंबर थे नजरुद्दीन अहमद, ठीक है, वो बंगाल के थे। उन्होंने ये बोला कि देखिए certain civil laws in all communities they were inseparably connected with religious beliefs and practices, कि भाई अगर यूसीसी को आप फंडामेंटल राइट लेके आते हैं तो वो तो फिर आर्टिकल 25 को वायलेट करेगा। आर्टिकल 25 भी एक फंडामेंटल राइट है जहां पे आपको right to freedom of religion है, obviously subject to public order, subject to morality and subject to health. तो उन्होंने बोला कि नहीं, ये बात तो सही नहीं है, कुछ एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिसेस होती हैं, हमारे अपने बिलीव्स हैं, हम चाहेंगे कि हमारे बच्चों का शादी इस तरह से हो, हमारे बच्चों का निकाह इस तरह से हो, या व्हाट एवर इट इज, तो हमारे अपने कुछ सेंटिमेंट्स इन्वॉल्व हो सकते हैं, है ना। तो ये कहें कि सारे धर्मों के लोग एक ही तरीके से शादी करेंगे, एक ही तरीके से डिवोर्स करेंगे, तो उनका ये कहना था कि नहीं, कुछ बातें अपनी पर्सनल होनी चाहिए। नो डाउट हम एक सेकुलर कंट्री हैं, बट हमारा form of secularism is much different ना than the form of secularism which the West carries on. अब हमारे हम, हम, हम ये तो नहीं कह सकते that we have a strict one arm distance between the state and the church. West में तो सेकुलरिज्म को यही कहते हैं कि भाई हमारा जो मॉडल है सेकुलरिज्म का, कि भाई हमको चर्च के मैटर से कोई लेना, लेना देना नहीं है, we don't have any interference with whatever is happening in the church, we are only bothered about the state matters, about the state affairs. लेकिन हम यहाँ पे पॉजिटिव सेकुलरिज्म की बात करते हैं, हम ऐसा स्ट्रिक्ट वन आर्म डिस्टेंस नहीं बना के रखते हैं, चाहे वो गुरुद्वारा हो, चाहे वो मंदिर हो, चाहे वो मस्जिद हो, चाहे वो चर्च हो। नाउ अब यहाँ पे के एम मुंशी की बात करें, के एम मुंशी ने बोला देखिए UCC would be against the freedom of the religion. जो ये जो बात जो ये जो बात नजीरुद्दीन अहमद ने बोली उसको रिजेक्ट करते के, के एम मुंशी ने बोला कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, संविधान मौका देता है, अपॉर्चुनिटीज देता है सरकार को कि वो ऐसे कानून बना सके जो कि बहुत सारे सेकुलर एक्टिविटीज को कवर कर सकता है। हो सकता है ऐसी धार्मिक प्रथाएं हो, धार्मिक प्रैक्टिसेस हो, चाहे वो हिंदू धर्म में क्यों ना हो, चाहे वो सिख धर्म में क्यों ना हो, जो कि बहुत रिग्रेसिव है और जरूरी है कि ऐसी प्रैक्टिसेस को रिफॉर्म करा जाए सोशल रिफॉर्म के चलते, बहुत जरूरी है। हमने पढ़ा है सोशल रिफॉर्म मूवमेंट, अगर आप मॉडर्न हिस्ट्री पढ़िए तो सती प्रथा की हम बात करें, ठीक है, तो फीमेल इन्फेंटिसाइड की बात करें, इस बात की लड़ाई तो कितने सालों से चलते आ रही है। तो क्या पता कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस हैं जो कि इविल हैं, जो कि रिग्रेसिव हैं, उनको रिफॉर्म करने के लिए अगर हम अपने धर्म में कुछ सुधार लेके आते हैं, Uniform Civil Code लेके आते हैं, इसके चलते सोशल रिफॉर्म भी होगा। अगेन ये उनके अपने व्यूज हैं। उनका यह भी कहना था कि Uniform Civil Code लेके आने से हमारी देश की जो यूनिटी है, एकता है, वो भी बढ़ेगी और साथ में औरतों को भी बहुत ज़्यादा एम्पावरमेंट मिलेगी, इक्वालिटी फॉर वुमेन होगा, जेंडर इक्वालिटी होगा। अब आप इनको कोट कर सकते हैं अगर आपसे पूछा जाए। ये लाइन मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि एंड ऑफ द जो क्वेश्चन ऑफ द डे है, जो towards the end of the video होगा, वो भी इससे मिलता जुलता है। टॉक्स अबाउट कि यूसीसी कैसे बेनिफिशियल हो सकता है as far as promoting gender equality is concern. तो जब अगर आपसे कोई ऐसी बात पूछी जाती है इन कंटेक्स्ट ऑफ वुमेन, तो आप इनको कोट कर सकते हैं कि के एम मुंशी का ये कहना है। <clears throat> उन्होंने बोला अगर जो पर्सनल लॉज है प्रॉपर्टी इनहेरिट करने के, सक्सेशन के and so on, if they were seen as a part of religion, तो काफी सारी ऐसी, वो एक हिंदू होने के बावजूद कहते हैं कि काफी सारी ऐसी प्रथाएं हमारे धर्म में यानी कि हिंदू धर्म में भी हैं जो कि रिग्रेसिव हैं, जो कि औरतों के खिलाफ हैं, औरतों के अगेंस्ट हैं, और वो ये चाहते हैं कि Uniform Civil Code में ये सारी सुधार लेके आए जा सकें ताकि धर्मों में भी सुधार हो सके। हर एक धर्म में कोई ना कोई ऐसी बात हो सकती है, चाहे वो हिंदू धर्म हो चाहे वो इस्लाम धर्म हो, जहां पे कुछ प्रैक्टिसेस जो हैं that might be regressive for a certain section of society. Now अगर हम अंबेडकर जी की बात करें, उन्होंने बोला कि नहीं, इसमें कोई ऐसे मैंडेटरी वाली बात, कंपलसरी वाली बात नहीं है कि भाई जब डिजायरेबल होगा तो Uniform Civil Code जो है वो आ सकता है, आने वाली पीढ़ी पे छोड़ते हैं, आने वाली जनरेशन पे छोड़ते हैं, देखते हैं कि उनका क्या फैसला होता है, पर ये this should be purely voluntary in the initial stages, ठीक है। और अगेन उन्होंने बात को रीटरेट करा कि भाई आर्टिकल 44 सिर्फ ये कहता है कि स्टेट शैल इंडेवर, यानी कि हम यत्न करेंगे, कोशिश करेंगे, हमने करना जरूरी नहीं कि हमने करना ही करना है, बट हमारी कोशिश रहेगी। और अगर कोशिशें कामयाब भी हो सकती है, नाकामयाब भी हो सकती हैं, डजेंट मीन अगर कोशिश नाकामयाब हुई है तो हम एक फेल्ड स्टेट बन गए, नहीं, कोशिश करनी चाहिए। बाकी let's see. Uniformity in laws की हम बात करें, देखिए अब हमारे यहाँ पे बहुत सारे कानून हैं, ठीक है। अब ऐसे कहने को हमारे पास यूनिफॉर्मिटी है बहुत सारे क्रिमिनल एंड सिविल मैटर्स में, अगर हम सीआरपीसी की बात करें, सीपीसी की बात करें, लेकिन उसके बावजूद भी सैकड़ों अमेंडमेंट्स हम करते हैं सीआरपीसी में, सीपीसी में। स्टेट्स की हम बात करें तो अगर हम राज्य सरकारों की बात करें, डिस्पाइट हमारे पास एक कॉमन सीआरपीसी है, सीपीसी है, लेकिन जो कानून है एंटिसिपेटरी बेल का, ये from state to state differ करता है। तो यानी कि बात यहाँ पे ये आती है कि होमोजेनिटी कंप्लीटली तो नहीं है, हेट्रोजेनिटी है, तो इस बात को हम रिस्पेक्ट कर सकते हैं। हेट्रोजेनिटी व्यूज में हो सकती है, रिलीजन में हो सकती है, लैंग्वेज में हो सकती है, कस्टम्स में हो सकती है, बिलीफ्स में हो सकती है। हो सकता है कि मेरे लिए कोई चीज़ बहुत एसेंशियल हो रिलीजियसली, लेकिन हो सकता है कि किसी और के लिए वो रैशनल ना हो। Then how do you solve this conflict? Now the idea of one nation one law, experts का ये कहना है कि अगर प्लूरलिटी ऑलरेडी हमारे देश में है, codified in the civil and criminal laws, तो इसमें how can the concept of one nation one law, यानी कि राज्य सरकारों में अपनी अमेंडमेंट्स है as far as CrPC and CPC is concern, तो यहाँ पे बात आती है how can the concept of one nation one law be applied to इतनी सारी diversity, diverse personal laws of various communities. और बिसाइड्स जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना है कि जो हमारे जो निर्माता थे संविधान के, जो हमारे फाउंडिंग फादर्स थे, उनकी साथ इंटेंशन नहीं थी कि टोटल यूनिफॉर्मिटी को ही इंपोज करना है। इसी के चलते जहां जहां पे बात पर्सनल लॉज की आती है उसको एंट्री 5 में रखा हुआ है ऑफ द कॉन्करेंट लिस्ट, यानी कि पार्लियामेंट के पास भी और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज के पास पावर है कि वो इसके चलते, पर्सनल लॉज के चलते कानून बना सकते हैं, नीति बना सकते हैं, ठीक है। केवल पार्लियामेंट के पास नहीं है पावर ये। And we know that we not completely federal also, ठीक है। हम क्वासी फेडरलिज्म की बात करते हैं। हिंदू कोड बिल की यहाँ पे बात करें तो अगर हम हिंदू कोड बिल की बात करें जो कि फिफ्टीज़ में जो कि बनाया गया था, तो जो हिंदूज हैं, क्या सारे के सारे हिंदूज भी इस हिंदू कोड बिल के चलते ही हैं, गवर्न किए जाते हैं, ठीक है। हेट्रोजेनिटी यहाँ पे भी देखने को मिलती है ना, तो मुस्लिम समाज के लोग ना क्रिश्चियन समाज के लोग वो अपने पर्सनल लॉज पे ऑपरेट नहीं करते। कुछ होते जो करते होंगे, कुछ शरिया फॉलो करते होंगे, कुछ नहीं करते हैं। नॉट एवरीबडी डज इट ना। अब ये तो नहीं है कि हिंदू कोड बिल है तो सभी हिंदूज को हिंदू कोड बिल ही फॉलो करना है, that can be your personal opinion, ठीक है। Now even at the time of drafting the Hindu code bill, काफी उसकी जो प्रोविजंस थी, they sought to locate the complex links between, अगर हम सिग्निफिकेंस की बात करें प्रॉपर्टी इनहेरिटेंस की, सक्सेशन राइट्स की, राइट टू डिवोर्स की, खास करके इन कंटेक्स्ट ऑफ वुमेन। अब काफी ऑपोजिशन हिंदू कोड बिल को जब बनाया जा रहा था तो देखने को मिला था because of the conservative quarters, right. अब हिंदू मैरिज, अब हम बात करें हिंदू कोड बिल को भी चार डिफरेंट एक्ट्स में, यानी कि हिंदू कोड बिल एक यूनिफॉर्म एक्ट नहीं है, इसको भी चार डिफरेंट एक्ट्स में सेट किया गया है। एक हिंदू मैरिज एक्ट आ जाता है, हिंदू सक्सेशन एक्ट आ जाता है, Hindu minority minority and guardianship act आ जाता है, Hindu adoption and maintenance act आ जाता है। अब मैरिजेस की बात करें, फॉर एग्जांपल, अब साउथ इंडिया में काफ़ी कॉमन है कि लोग अपने कजन्स में, अपनी फैमिली में, अपने रिलेटिव्स में, दूर दराज के रिलेटिव्स में भी शादी कर लेते हैं। साउथ इंडिया में बात बहुत कॉमन है, लेकिन अब अब वो भी हिंदूज हो सकते हैं, लेकिन वो अपने रिलेटिव्स में, अपने यू नो हो सकता है अपने आ, किसी कजन के साथ मैरिज कर रहे हो, that is their own choice, that is उनकी अपनी प्रैक्टिस है। लेकिन ये प्रैक्टिस नॉर्थ इंडिया में हिंदूज नहीं करते हैं। Now marriages among close relatives, that is strictly prohibited by the Hindu Marriage Act of 1955. So again, जो साउथ इंडिया में जो हिंदूज हैं, राइट, या अगर हम नॉर्थ ईस्ट की बात करें, क्या वो इसको फॉलो करते हैं? तो अगेन होमोजेनिटी तो नहीं है, हेट्रोजेनिटी है, ठीक है। अब खास करके अगर हम हिंदू सक्सेशन एक्ट की बात करें ऑफ 1956, इसके चलते भी बहुत सारे कॉम्प्रोमाइजेस करे गए थे। 2005 तक daughter could not be a co partner. अगर हम प्रॉपर्टी इनहेरिट करने की बात करें तो केवल वो लड़के का हक क्यों हो कि वो प्रॉपर्टी अपनी इनहेरिट कर सकता है अपने पिताजी की, लड़की क्यों नहीं कर सकती है? Wives they are still not co partners. तो जो इनहेरिटेंस लॉज हैं, खास करके in terms of land, in terms of property, वो अभी भी औरतों के फेवर में इतना नहीं है। अब शरीयत एक्ट की बात करें तो देखिए, अब शरिया हर कोई फॉलो नहीं करता। Shariat act is not applicable in Jammu and Kashmir, ठीक है। Muslim they continue to be governed by the customary law which can be which can be you know be varying with the Muslim personal law in the rest of the country. तो अगेन यहाँ पे भी बात आती है कि अगेन यहाँ पे भी होमोजेनिटी नहीं है। मुस्लिम लॉज की भी बात करें, बहुत सारे ट्राइबल ग्रुप्स हैं जो कि किसी भी धर्म को नहीं फॉलो करते, उनके अपने कस्टम्स हैं, ठीक है। बहुत सारे ट्राइबल ग्रुप्स हैं जिनके लिए पेड़ भगवान है, जिनके लिए कोई पौधा भगवान है, तो अब उनके डिफरेंट प्रैक्टिसेस हैं। अब अगर हम शेड्यूल्ड ट्राइब्स की बात करें, ठीक है, कितने सारी ट्राइब्स हैं हमारी नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, सेंट्रल इंडिया में, ठीक है, तो उनके अपने कस्टम्स हैं शादी करने के, ठीक है, फैमिली करने के, उनके अपने प्रथा है, तो उनको क्यों डिस्टर्ब करना? Uniform Civil Code से तो उनको भी वही प्रथाएं फॉलो करनी पड़ेंगी, तो फिर अगेन कंफ्लिक्ट आता है।
अब यहाँ पे गोवा की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट ने 2019 में गोवा का एग्जाम्पल यहाँ पे लिया था, an Indian state which has a functioning UCC लेकिन with Goan characteristics shall we say. अब जो गोवा सिविल कोड है ये पोर्चुगीज के द्वारा दिया गया था 1867 में, and it permits a certain form of polygamy, यानी कि आप एक से ज्यादा शादी कर सकते हैं for Hindus, while the Shariat Act for Muslims that is not extended to Goa. ठीक है, again not every Muslim is following Sharia in, in our country. Muslims of the state they are governed by the Portuguese law as well as the Shastric Hindu law. तो कम यहाँ पे देखिए अगेन एक बहुत एक यूनिक एग्जाम्पल सेकुलरिज्म का यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ठीक है, कोई कंफ्लिक्ट नहीं है यहाँ पे। और इस कोड में चलते, इस ये जो कोड है गोवा का, इसके चलते कुछ कंसेशंस कैथोलिक्स को भी दिए गए हैं। ठीक है, कैथोलिक्स को अपनी मैरिजेस चर्च में जाकर रजिस्टर करने की जरूरत नहीं है, और जो कैथोलिक्स हैं उनकी जो मैरिजेस अगर डिसॉल्व करनी है, डिस्प्यूट है, अगर डिवोर्स लेना है, तो प्रीस्ट जो है वो भी डिसॉल्व कर सकते हैं मैरिजेस को very easily in the church. Now views of the Supreme Court. तो सुप्रीम कोर्ट की वेरियस जजमेंट्स, अभी इन सुप्रीम कोर्ट ने तो बोला था देखो हम नहीं इसका फैसला ले सकते कि कौन सी प्रैक्टिसेस एसेंशियल हैं कौन सी नहीं है। अभी जैसे हिजाब कंट्रोवर्सी भी हुआ था, तो सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि हम कैसे बताएं कि भी किसी भी धर्म में क्या पहनना, क्या खाना, किस तरीके से करना, क्या चीज़ कैसी एसेंशियल है नहीं है, हम नहीं बता सकते हैं। तो देखो जो धर्म के ठेकेदार हैं, जो प्रीचर्स हैं, वो बता सकते हैं, और हम क्यों इन्वॉल्व करें धर्म में। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह जरूर कहा है कि भाई आप Uniform Civil Code लेके आइए। आपको याद होगा 1985 की बात करें तो फेमस शाह बनो केस, ठीक है। अब इसके चलते क्या था, शाह बनो जो कि डिवोर्स, जो कि ऑलरेडी डाइवोर्स मुस्लिम वुमेन थे, उनके हस्बैंड का नाम क्या था, मोहम्मद अहमद खान, वो उससे उनसे मेंटेनेंस चाह रहे थे, उनसे आलमनी चाह रहे थे कि भी आपने डिवोर्स कर दिया, तीन बार तलाक दे के, लेकिन अब मैं कहाँ पे जाऊँ, मुझको अब अपना घर चलाना है, रोटी पानी खाना है, मैं कहाँ से पैसे लूँ, तो आप मुझे मेंटेनेंस दीजिए। तो उस वक्त 1985 में बहुत ये केस फेमस भी हुआ था, और एपेक्स कोर्ट उस वक्त ये डिसाइड नहीं कर पाए थे, कंफ्यूजन था कि भाई अब यहाँ पे किसको महत्वता देनी चाहिए, क्योंकि मोहम्मद अहमद खान ने कहा था कि मेरा जो अपना लॉ है, मुस्लिम जो पर्सनल लॉ है, पर्सनल लॉ है, वो कहता है कि मैं तीन बार तलाक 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 बोलूँ मेरा तलाक हो जाएगा। लेकिन अब अब यहाँ पे बात आती है सीआरपीसी की भी बात आ जाती है। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि हम किसको तवज्जो दें, सीआरपीसी को दें या मुस्लिम पर्सनल पर्सनल लॉ को दें। इसके चलते सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जितनी जल्दी हो सके Uniform Civil Code आया जा सके, ताकि एक ही तरीके से शादियां हो सके, एक ही कानून हो, एक ही नियम हो शादियां करने का, डिवोर्स करने का, एटसेट्रा एटसेट्रा। लॉ कमीशन की बात करें तो 2016 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक लॉ कमीशन बिठाई, लॉ कमीशन को रिक्वेस्ट किया कि भाई आप बताइए कि एक हम हेट्रोजेनिटी यहाँ पे होमोजेनिटी कैसे प्रमोट कर सकते हैं, कैसे एक यूनिफॉर्म कोड लेके आ सकते हैं, खास करके सिचुएशन में जहां पे इतने सारे लोगों के धर्म हैं, इतने सारे देवी देवता हैं, जब इतने सारे लोगों के अपने पर्सनल लॉज हैं। 2018 में लॉ कमीशन ने अपनी 185 पेज की जो रिपोर्ट थी वो सबमिट करी, और कमीशन ने बोला कि भी unified nation need not necessarily need uniformity, जरूरी नहीं है, ठीक है। और secularism that could not contradict the plurality, हमारे यहाँ पे हमारे देश में प्लुरलिटी है, डाइवर्सिटी है, उसको हम डाइवोर्स नहीं कर सकते हैं, दैट इज अ रियलिटी। तो यहाँ पे कंफ्लिक्ट आ सकता है हमारी सेकुलरिज्म वैल्यूज में और और अगर हम यूनिफॉर्म, अगर हम किसी Uniform Civil Code को प्रमोट करना चाहें।
लॉ कमीशन का व्यू क्या है मैं आपको वो बताना चाहता हूं। तो कभी यूसीसी के चलते आप कोई बात लिख रहे हैं, पूछा जा रहा है, तो आपने ये बात जरूर लिखनी है। तो यूसीसी के चलते लॉ कमीशन ने बोला था it is neither necessary nor desirable at this stage. Again a dilemma, 75 years के बाद भी हम नहीं डिसाइड कर पा रहे हैं कि यूसीसी होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, बट ये बात लॉ कमीशन ने बहुत कैटेगोरिकली क्लियर कर दी कि नहीं, अभी we don't need right now. Report recommended कि जो डिस्क्रिमिनेटरी प्रैक्टिसेस हैं या जो प्रेजुडिसेस हैं उसको एग्जामिन करना, स्टडी करना और सुधारना बहुत ज्यादा जरूरी है, स्पेसिफिकली अगेंस्ट द वुमेन। और कमीशन ने कुछ मेजर सजेस्ट करे कि खास करके मैरिजेस की बात करें, डिवोर्स की बात करें, उसको अगर, अगर सारे धर्म के लोग अपने पर्सनल लॉज में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात होगी, ठीक है। और एक बहुत बड़ा एक प्रपोजल लॉ कमीशन में लॉ कमीशन ने यहाँ पे रखा था कि अगर आपने यूनिफॉर्मिटी प्रमोट करनी है, आपने प्रोग्रेसिव बनाने हैं मैरिज लॉज या डिवोर्स लॉज, तो सबसे पहले तो आप एक काम करें, सबसे पहले तो आप ये इंश्योर करें चाहे आप लड़का हैं चाहे आप लड़की हैं, 18 साल से कम उम्र में आपकी शादी नहीं होनी चाहिए। यानी कि ऐसा नहीं कि लड़का अठारह, अठ, अठ, जो लड़का है वो 18 साल का है, लड़की 15 साल की है, 16 साल की है। ये इक्वालिटी प्रमोट करनी ही है, जेंडर इक्वालिटी प्रमोट करनी है तो एक ही उम्र हो ना जो लीगल मानी जाए फॉर मैरिज, वो हो 18 साल। ये बात यहां पे लॉ कमीशन ने बोली। Now question of the day, implementing uniform civil code can facilitate gender equality. बहुत इजी क्वेश्चन है, कमेंट करना आपने 150 वर्ड्स में, और ये आपने कहां आंसर करना है। So we have a Telegram group, those of you जो आप इस वीडियो को अगर पहली बार देख रहे हैं तो हमारा एक Telegram Group है editorials with Mains answer writing, यहां पे आप अपने आंसर्स को पोस्ट कर सकते हैं। यहां पे पीयर टू पीयर रिव्यू भी रहता है, राइट। आप दोस्तों इस, इस Telegram Group का, इस टेलीग्राम चैनल का हिस्सा बनने के लिए आप अभी वीडियो देख रहे हैं तो अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वहां पे आपको ये लिंक दिखाई देगा, इसको आप क्लिक करेंगे तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के टुवर्ड्स रीडायरेक्ट किया जाएगा। और अदरवाइज आप हमारे इस नंबर पे 6280133177 इस नंबर पे अपनी टेलीग्राम की ऐप से एक मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं, हमको रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आपको इस कि, कि आप इस Telegram Group में ऐड होना चाहते हैं और हमारी टीम के द्वारा आपको ऐड किया जाएगा। दोस्तों बेस्ट आंसर हम टेलीग्राम के ग्रुप में अभी शाम को पिन कर देंगे along with the model answer. और दोस्तों मैं आपसे इजाजत लेता हूं, आज के लिए इतना ही रहेगा। मिलेंगे हम कल और चर्चा के साथ और एनालिसिस के साथ। आप अपना ध्यान रखें और पढ़ते रहें। Thank you so much, Jai Hind.